हमरा भौजाइके तऽ पारि देने छलै माइके काज नहि होश नहि छल बजैके तब ई बेटा हमर उठेलक भतीजा।
सीधा सर पर खंती एकरा बजारि देलकै हन आ सीधे अड़ा के गिर गेल। घर
ये छोटा सा बच्चा उम्र मात्र सत्रह वर्ष है, ये इनका छोटा भाई है जिनकी हालत भी आप समझ सकते हैं। और यहाँ दीदी है, काकी है, चाची है, सारे के सारे महिलाएं आज उसके लिए रो रही है। तो आप देख सकते हैं परिवार का क्या हाल है, आप देख लीजिए सभी का रो रो कर बुरा हाल है। इन बच्चों के माँ का साया उठ गया है, तो वहीं आज इनके माँ का साया उठ गया है, तो आप समझ सकते हैं कि इनके साथ दुखों का पहाड़ टूट गया है। हम अभी मधुबनी जिला के राजनगर प्रखंड अंतर्गत राघोपुर ब्लाट गांव में पहुंचे हैं। गांव घर का जो टट्टी होता है उसको लगाने के लिए एक ऐसी दर्दनाक घटना घटी है जिसको सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। हम आपको बता दें कि ये टाट आप देख रहे हैं, ये सामने में जो आपको टाट दिख रही है, इसी टाट को लगाने के लिए तूतू मैमे से शुरू होते हुए इनके माँ को खंती मारकर हत्या कर दी गई है। समाज किस दिशा में जा रही है? मिथिलांचल का ये धरती, जहां मिठास वाली धरती, जहां पान मखान और माछ की बात की जा रही हो, मिठास की बात की जा रही हो, तो ऐसी करवाहट वाली घटना निश्चित रूप से ये समाज को फिर से मजबूर कर दिया है सोचने के लिए कि मिथिलांचल किस दिशा में जा रही है।
वहाँ पे टाट लगा टाट लगा के
जिनको खंती मार के हत्या कर दी गई वो कौन लगेंगी?
ओ भाभी।
भाभी थी।
हाँ।
तो घटना कैसे घटी है?
वो टाट लगाया यहाँ पे। टाट खुट चंदेश्वर मंडल।
कौन टाट लगा रहा था? अच्छा, चंदेश्वर मंडल टाट लगा रहा था। ये जो सामने में टाट दिख रहा है वो टाट लगा रहा था।
हाँ। टाट लगेलक ओतऽ तऽ टाट लगेलाके बाद खूँटा गाड़लकै। खूँटा गाड़नेके बाद हमर भाभी रोकलकै जे ओतऽ नहि गाड़नेके लेल।
हम्म
ताहिपर ई आरोप लगा देलकै जे हम एतहि गाड़बौ।
हम्म
जे नहि गाड़ऽ देलकैए ओहिके चलते से एलैए एकर बेटी की कहलकै सुल्फा आ सपना जे मारू पप्पा एकरा मार। तऽ आयल हन सीधा सर पर खंती एकरा बजारि देलकै हन। आ सीधे अड़ा के गिर गेल। घरमे एक भतीजाके छोटा वाला भतीजाके घरमे घुसिके मारलक हन।
रो, जिस प्रकार से रो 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 कर बता रही है कि इनके भाभी को बेरहमी से खंती घोप करके मारी गई है और वो भी खंती सर पे मारी गई है।
कि एकरा हाथे पर मारि देलकै।
ये बहुत बड़ा दुर्दांत घटना है और इस घटना से परि, परिवार की जो हालात है वो आप समझ सकते हैं। और क्या हुआ है घटना?
हम ई बड़का बच्चा जे रोकऽ लगलै ने हाथ से ओकरा हाथ खंती पर एहि पर मारि देलकै हाथके तोड़ि तोड़ि देलकै।
ये बाबू को भी खंती से मारा गया है,
हाँ हाँ हुनका हम आदमी खातिर कोइ हॉस्पिटल नहि पहुँचलैए ताहि चलतेमे आओर पैसाके चलतेमे बच्चाके इलाज नहि भेल एखन तक।
इनका इलाज नहीं हो पाया है।
नहीं इसका इनका इलाज नहीं हुआ पाया है।
ये घटना किस प्रकार से हुई है इसके संदर्भ में हम इन बाबू से जानकारी लेंगे कि आखिर ये घटना कैसे घटी है। क्या नाम है बाबू?
दीर्घा मंडल।
पापा जी का नाम क्या है?
महेंद्र मंडल।
अच्छा ये बताइए घटना कैसे घटी है?
घटना घटी थी वो वो मेरी ज़मीन में टाट लगा रहे रही थी। तो मेरी मम्मी ने रोका उसे, तू मेरी ज़मीन में टाट मत लगा, अपनी ज़मीन में लगा टाट। तो मेरी मम्मी बोली, उन्होंने बोला वो मैं यहाँ लगाऊँ टाट, तुम्हें जो करना है उखाड़ ले। तो मेरी मम्मी बोला तो मैं तुम्हें जो उखाड़ा तू उखाड़, मैं क्या उखाड़ूँ, तू अपनी ज़मीन में टाट लगा, मैं अपनी ज़मीन में टाट लगा
नहीं लगाने दूंगा।
नहीं लगा दूँगा।
देख सकते हाँ।
जब वो चंद्रेश्वर मंडल ने यहाँ खंती लगा खूंटा गाड़ने लगा तो मेरी मेरी मम्मी ने रोका उसे, तू यहाँ मत गाड़। तो मैं बोला कहाँ गाड़ूँ, तो उन्होंने बोला कहाँ गाड़ूँ, तू यहाँ अपनी ज़मीन में गाड़। तो मेरी मम्मी ने बोला मैं नहीं गाड़ दूँगा अपनी ज़मीन में। तो उसका दो बेटी है, उसका नाम सपना सपना कुमारी और शिल्पी कुमारी। उन्होंने बोला पिताजी उसे मारिए, वो उसे नहीं मानने वाला है। तब चंद्रेश्वर मंडल ने खंती उठाया, मेरी मम्मी को सीधा सर पे मारा। मेरी मम्मी
माने वो खंती से जो गड्ढा खोद रहा उसी खंती से वार किया है।
उसी उसी खंती से मेरे सर पर मेरी मम्मी पर वार किया। जब मैंने वहाँ पहुँचा मैं, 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 मम्मी के पास, तो उन्होंने मम्मी को उठाया, होश ले आया, तो होश में नहीं नहीं आया था। तो दोनों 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 छोड़ दोनों उसका बेटी ना
मा, माने खंती कहाँ मारा गया था जो इतना बेहोश हो गया?
पहले पहले सर पे मारा था, पिछली शुरू में मारा था सर पे, शुरू में सर पे ही मारा था।
सर पे मारा था।
तब सब सब मिलकर मेरी मम्मी पर टूट पड़ी। तो मैं भी वहाँ पहुँचा, तो मेरे मेरे छोटे भाई ना वहाँ वह भी वहाँ पहुँचा। तो छोटे भाई और उसका चचा मंडल उन्होंने मेरे अंदर आंगन आंगन में घुस कर मेरे माँ को मारा और मेरे को भी मारा। जब मेरे मम्मी को मैं बचाने गया तो मेरे ऊपर भी हाथ पर हाथ तोड़ दिया।
इन बच्चों की क्या गलती है? आप देख सकते हैं सर पे हाथ रख करके माँ के याद में किस प्रकार से गमगीन है और ये बच्चा जिस प्रकार से बता रहे हैं ये समझने वाली बात है। आखिर इन लोगों की दोष क्या है? क्या नाम बाबू?
नीतीश कुमार। जमीन का लफड़ा था, उसने आकर के टाट लगाने लगा, हम लोगों ने रोका उसको। तो एक आदमी बोला कि हाँ, मेरे जमीन में लगा रहा था।
आपके जमीन में लगा रहा था? तो क्या हुआ बताओ, थोड़ा बताओ, थोड़ा थोड़ा शांत होकर के बताओ बाबू।
तो वो लोग वो लोग टाट लगाने के लिए टाट को बढ़ाया तो हम लोगों ने रोका उसको, तो उस लोगों ने नहीं माना, धक्का धुक्की करने लगा। तो हम बोले आदमी को बुला कर लाओ, पंच बैठाओ। तो बोला ठीक है। तो यहाँ पे मतलब एक ठो आदमी मतलब हमारे टोल का जो है ना मास्टर साहब है, तो उसको जयप्रकाश मंडल।
क्या नाम है उनका?
तो उनको बुला करके लाया, तो उसने भी बोला कि आप सही से मतलब जैसा हम लोग चाहते थे वैसा ही ये भी समझ गया हम लोगों का बात।
हम्म
तो वो उसने भी बोला कि यहाँ पे लगाओ। तो जब वो था तब उसने बोला कि हाँ ठीक है, हम यहीं पे लगाएंगे। जब वो चला गया तो हमारे तरफ आ गया खुट्टा काटने के लिए, हमारे मम्मी ने रोका तो उसको सर पे मार दिया।
कौन मार दिया?
चंदेश्वर मंडल।
जब लगा रहे थे तो मास्टर साहब आकर के बता दिया कि यहाँ पे लगाना है, तो वहीं पे लगा रहे होंगे ना वो?
नहीं, वो चला गया तो फिर यहाँ पे आ गया हमारे जमीन पे।
माने आपके आपके जमीन तरफ आ गए।
हाँ।
बोला कि हम यहीं पे गाड़ेंगे।
तो फिर माँ आपकी आप आपकी माँ क्या कही जो इस प्रकार की घटना बन गई? इस ऐसा घटना कैसे घट गया कि मारपीट करने की नौबत आ गई?
हमारे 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 माँ ने जाकर के बोला कि हम यहाँ पे खुट्टा नहीं गाड़ने देंगे। इसने भी आकर के बोला कि यहाँ पर खुट्टा गाड़ो, तो बोला हम नहीं गाड़ेंगे, ज़्यादा बोलोगे तो मारेंगे। तो उसका दोनों बेटी भी साथ दिया कि पापा मारो जल्दी मारो, तो तब उसके बाद खंती लेकर मार दिया।
ये टाट आज किसी के मौत का कारण बन गया है। क्या नाम है काकी?
देवतायन देवी।
जब घटना घटी तो आप लोग यहाँ पर थे?
नहि।
तो घटना हो जाने के बाद आए थे, क्या देखे आप लोग?
हँ। आपके देखलियै बले मुइल पड़ल रहै ने खूनसँ जाइत रहै तऽ हमरा छाती पीटल माय गे माय मरि गेलै।
हम्म, हम्म।
ओम्हरसँ टेम्पू अयलै आ लदा कऽ सोझे चलि गेलै।
ई बच्चा सब रहथिन एहिठाम?
हँ बच्चा रहै चिचियाइ ईसब तऽ बोलू माय मरि गेल से चिचियाइ।
अच्छा, की नाम है? की अहाँ सब की देखलियै एहिठाम?
हमहूँ देखलियै ओते खसल रहै।
एहिठाम खसल रहथिन।
हँ।
की कह की कहऽ चाहै छियै?
हमहूँ रही घर पर जब हल्ला नहि हुअ देलकै हल्ला नहि भेलै जे एक बेर हल्ला भेलै तऽ हमे आर चलि गेलियै।
पीछे जाओ। हम्म।
कहलियै एनाहिते हल्ला भऽ रहल छै। जब हमसभ अङ्गना चलि गेलियै अन्दर गायके सानी लगबैत रहियै तालेमे हल्ला केलखिन हिनका मारिके सुता देलकै। जब हमसभ एलियै तऽ एतऽ मारिके सुता देने रहै बेहोश रहै। हमे आर एलहुँ टेम्पू एलै तऽ लऽ के हम मधुबनी गेलहुँ। मधुबनीमे आधा घंटा हम रुकलहुँ हमरा हालत खराब भऽ गेल ऑपरेशनवला देह अछि।
देख कऽ
हँ देखिके। आ ओतऽ जे खून देखलियै तऽ हमरा चक्कर दिअ लागल तऽ हम ओतऽसँ तेरह नम्बर गुमतीपर सँ हम घर वापस चलि एलहुँ।
प्रशासन आए थे यहाँ पे?
नहीं,
अभी तक नहीं आए हैं?
रात में आया था पुलिस वाले, फोटो खींच लिया मतलब मेरी मम्मी का और चला गया। बोला दाह संस्कार कर दो फिर आओ कल थाने पे।
तो गए हैं पापा?
हाँ वहीं पे गया है।
इनसे पूछे। अच्छा, क्या नाम है आपका?
निभा देवी।
अच्छा, की नाम है यहाँ के?
निभा देवी।
की भेलैए घटनामे?
हम एलियै ने तऽ सब मारै छलै तऽ ओ छओ आदमी छलै हम असगर छलियै तऽ हमरा कोइ तबा नहि मनलकै।
के हेती जिनका एहिठाम माने ई सब ई सब के हेता हेता?
साउस पड़ोसी। साउस आर हेथिन टोलाके।
अच्छा, तऽ अहाँ एलियै तऽ की देखलियै?
मारै छलै तऽ बचेलियै तऽ हमरा आरके कोइ नहि तबा मनलकै अकेले हम छलियै ओहि छओ सात आदमी छलै तऽ फेर सबके चिकरलियै तऽ तब एलै तब बचेलकै। हँ मरलकै खंती लऽ कऽ।
खंती लऽ कऽ मारलकै।
हँ मरलकै।
आइए हम चाची से बात करवाते हैं और चाची शुरू से अंत तक उस आ, उस माँ के साथ रही है और उस दर्द को भी समझी है और हम जानकारी लेंगे कि ये घटना कैसे घटी। की नाम है अहाँके?
हमर नाम अछि पुतुल देवी।
जी, के हेती?
ई हमरा केओ नहि हेथिन, हमर पड़ोसी छथिन।
अच्छा, कोना घटना घटली है?
कोना घटना घटलैए हम छलियै नहि, हमरा जे हम गृहस्थ आदमी छी, हम दालि बाँटऽ गेल रहियै। तऽ दालि बाँटि कऽ जे एलियै ने तऽ मास्टर साहेब एहि गलीमे ठाढ़ रहथिन। तऽ ओ कहैत रहथिन जे एतऽसँ एतऽ अहाँ टाट लगाउ। तऽ आब हम हँ, अखन की कहै छै टाट लागल छै तते मास्टरे तखन जे मानि जैतै तऽ ई घटना नहि होइतै।
जतऽ अखन लागल छै ततऽ
मगर मास्टर साहेब जे चलि गेलखिन तऽ ई की कहै छै दुनू गोटे की कहै छै जर जबरदस्तीसँ आब ओ कए आदमी छलखिन सेहो नहि देखलियै आ की केलखिन सेहो नहि देखलियै। हम दालि बाँटिके जे एलहुँ तैयो मास्टर साहेबके देखै छियनि ओ तऽ दालि की कहै छै बाँटिकऽ हम कहलियै मास्टर साहेब छेबे करथिन तऽ झगड़ा नहि हेतै। हम फेर एतेक तीसी लऽ लेलियै, दोकान गेलियै, की कहै छै साग सब्जी लऽ कऽ जे एलियै ने तऽ हमर ई दियादनी की कहै छै माय गै माय गै माय मरि गेलै। हम के मरि गेलै गै? तऽ रामपट्टीवाली मरि गेलै। हम झोरा की कहै छै कन्हापर नेनहिए रहियै, ओकरा देखलियै जे एतऽ खसि पड़ल रहै।
एहिठाम खसि गेलखिन? एहिठाम
हँ, एतऽ खसल नहि रहै, ई जे रहै से ई मायके से एना कऽ कऽ नेने रहै आ एहिके दबने रहै जतऽ लागल रहै चोट।
माने ई बाबू दबने रहथिन।
हँ, खून एकदमसँ बल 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 जाइत रहै। तऽ हम कहलियै की भेलै रौ? तऽ हमर माँ मरि गेलै। एलियै दौड़ल ताबे गाड़ी पर लऽ दैत रहथिन, हम बैठ गेलियै।
अब असलियत बात आपको समझ में आ गई होगी, आखिर इतना बड़ा साहस कैसे कोई कर सकता है। बहुत बड़ी घटना है, जहां मां के आंचल में बच्चों को होना चाहिए था, वहां मां का सर बेटों के कंधों पे था और मां को बचाने का प्रयास कर रहा था। वैसी स्थिति में जो मानवता का एक मिसाल होता है, वो मिसाल इस माँ माँ से सीखना होगा कि सारे कामों को छोड़ करके बचाने के लिए यहाँ से लेकर हॉस्पिटल तक गई है। ये होती है मानवता।
ओकर मामा कहलकै गै दीदी नहि सम्हरतौ, तब सरकारी हॉस्पिटल लऽ गेलियै, ओतहु नहि सम्हरैवला रहै, तब रेफर कऽ देलकै पटना। तऽ ई आशा जे एलै तऽ आशा कहल, हमसब कहलियै पैसा तऽ आब नहि छै। आशा कहलकै एम्बुलेंस कऽ देलकै तऽ ओ आशा की कहै छै पटना फेकलकै। ओतऽसँ बेचारीके किछु पैसो मदद केलकै, हमरा सबके तऽ पाइ रहै नहि, बेचारी पैसो मदद केलकै आ ओ भेज देलकै पटनाके।
ई परिवारों गरीब छथिन सएह ने?
बड्ड गरीब छथिन तैँ नहि इलाज भेलै, हुनकर हाथ टूटल छै, एक्सरे करा कऽ छोड़ि देलियै।
आप समझ सकते हैं कि समाज मिलकर के इनके माँ के बचाने का प्रयास भी किए हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनका कोई नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में कोई ना कोई सामने आ ही जाते हैं। इस बच्चे का इलाज नहीं हो रहा है, ये हाथ टूटा हुआ है, आप देख सकते हैं। इस, इस पर वार किया गया है, या कहें कि माँ को बचाने के क्रम में या इस पर डायरेक्ट वार किया गया है, जिसके कारण इनका हाथ डैमेज हो चुका है और पैसे नहीं होने के कारण इनका इलाज नहीं हुआ है। सबसे पहले इलाज कराने की जिम्मेदारी इनके माँ की थी। इनके माँ को इलाज कराना सबसे पहले इम्पोर्टेंस देखा गया था, इसलिए आज इनका इलाज नहीं हो पाया है। देखने के बाद वहां तक ले गए तो कैसे नहीं, क्यों नहीं बच पाई?
नहीं बच पाया सो उनको इसमें टका पड़ा भी अंदर से, उसको दो गो प्लेट दिया ना तो हमको डॉक्टर नहीं बोला अंदर जाने के लिए तो हम ज़बरदस्ती गए बच्चा था। तो हमको अपना कलेजा धर धर कर रहा था जो मर जाएगा तो बच्चा मर जाएगा। हम क्या किया तो गेट खोल करके तेरह नंबर गुमती पर हम वहाँ कुर्सी पर जा कर के बैठ गए। तो लेडीज़ तो लेडीज़े को जानते थे, कपड़ा ऐसे था तो हम उसको ढकते थे। लड़का तो नहीं ढकेगा, डॉक्टर तो नहीं ढकेगा तो उनको हम ढकते थे। दो प्लेट जो गिर गया तो वहाँ से टाका दे करके दूसरा रूम में जो दिया तो बेड पर इतना खून बोकरा मुँह से नहीं थी,
तब तक होश में थी वो।
नहि ओही बेहोश भऽ गेलै एही एके बेर एहि जे गिरलै कहलकै माँ माँ से कऽ कऽ आँखि मुनलकै आ बोली बन्द भेलै से भेलै रे।
यही नहीं, यहाँ नहीं था, यहीं नहीं था, इसीलिए लेकर के भाग गए। हाँ। भेले रहि गेलै।
से।
ये घटना का पूरा परिदृश्य आपको समझ में आ गया होगा। घटना कैसे घटी, घटना के कारण क्या, घटना के पीछे क्या कारण था, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। राजनगर राघोपुर ब्लाट गांव में घटी है, निश्चित रूप से मानवता को फिर से शर्मसार कर दी है। और खासकर मिथिलांचल में जब ऐसी घटनाएं घटती है तब सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि मिथिलांचल की मिट्टी आखिर इतने क्रूर क्यों हो रही है, आखिर मिथिलांचल की धरती में कौन सी ऐसी कमी आ गई है कि ऐसी ऐसी घटनाएं देखने को मिल रही है। हम दिखाएंगे जब जब मानवता पर इस प्रकार के कलंकित करने वाला चिन्ह आएगा तो हम वहां खड़े होंगे और दिखाएंगे कि समाज में आखिर इस प्रकार का जहर कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है और ये जहर कैसे समाप्त होगी। इसके लिए हम प्रशासनिक व्यवस्था से भी आग्रह करेंगे, यदि इनके परिवार के साथ आप न्याय करते हैं तो निश्चित रूप से आप न्याय कीजिएगा। प्रशासन से हम गुजारिश करेंगे, झगड़ा का जड़ जो भी रहा हो उसको भी निदान कीजिए और साथ में इस परिवार के साथ में जो इतनी बड़ी घटना घटी है, इस घटना को तत्परता के साथ संज्ञान लीजिए ताकि इस परिवार के इस परिवार को न्याय मिलेगा। और इन दोनों बच्चों का माँ का साया उठने का गम थोड़ा सा कम होगा, अन्यथा जिंदगी भर अपने माँ के याद में और इनके माँ के साथ में किए गए कार्यों को लेकर के पछतावा ही रहेगा।